हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आज की इस नई वीडियो में। दोस्तों, दुनिया की सबसे रहस्यमयी जगहों में गिने जाने वाला बरमूडा ट्रायंगल वो जगह है जहां से गुजरने वाले अनगिनत समुद्री जहाज और हवाई जहाज आश्चर्यजनक रूप से गायब हो गए हैं और लाख कोशिशें करने के बावजूद उनका कोई पता नहीं लगा पाया है। एक तरफ जहां कुछ लोग इसे किसी परालौकिक ताकत की करामात मानते हैं, तो दूसरी तरफ कुछ को यह सामान्य घटनाक्रम लग रहा है। दोस्तों, ये विषय कितना रोचक है इसका अंदाजा इसी से लगाया जा सकता है कि इस पर कई किताबें और लेख लिखे जाने के साथ ही फिल्में भी बनाई जा चुकी हैं। तो आइए दोस्तों, रहस्य से भरे इस जगह के बारे में जानते हैं और आखिर इस क्षेत्र में कैसे जहाज और हवाई जहाज गायब हो जाते हैं, इसके ऊपर से भी पर्दाफाश करने की कोशिश करते हैं। साथ ही जानेंगे बरमूडा ट्रायंगल से जुड़े मिथ। वहीं कुछ लोगों का मानना है कि कोई अदृश्य शक्तियां इन जहाजों को अपनी तरफ खींच लेती हैं, तो इस बात में कितनी सच्चाई है इसे जानने के लिए भी हमें बरमूडा ट्रायंगल को अच्छे से समझना होगा। तो आइए चलते हैं इसके इतिहास में। लेकिन इससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। इसके साथ ही आज का ये वीडियो काफी इंटरेस्टिंग होने वाला है, इसलिए वीडियो को बिना स्किप किए पूरा लास्ट तक जरूर देखिएगा। तो बिना किसी देर के let's start the video. दोस्तों, बरमूडा ट्रायंगल नॉर्थ अटलांटिक महासागर के वेस्टर्न पार्ट में स्थित एक ट्रायंगल यानी त्रिकोण शेप का क्षेत्र है। सदियों से चर्चा का विषय रहे इस ट्रायंगल के एरिया को लेकर भी तरह तरह की बातें कही और लिखी गई हैं, जो कि लगभग सात लाख स्क्वायर किलोमीटर में फैला हुआ है। इस क्षेत्र को बरमूडा ट्रायंगल कहे जाने का कारण है इसकी ट्रायंगल शेप, जो कि तीनों साइड से मायामी, बरमूडा और पोर्टो रिको से घिरा हुआ है। बरमूडा ट्रायंगल समुद्री जहाजों और हवाई जहाजों के रहस्यमयी तरीकों से गायब होने के लिए काफी जाना जाता है। दोस्तों, आपको जानकर हैरानी होगी कि पिछले सौ सालों में इतिहास में यहां तकरीबन पचहत्तर हवाई जहाज और सौ छोटे बड़े जहाज गुम हो चुके हैं और एक हजार से ज्यादा लोगों की यहां मौत हो चुकी है। इसी वजह से इस ट्रायंगल को डेविल्स ट्रायंगल के नाम से भी जाना जाता है। लेकिन इसके बावजूद ये क्षेत्र दुनिया में सबसे अधिक यात्रा की जाने वाली शिपिंग लेन में से एक है। बरमूडा ट्रायंगल के बारे में सबसे पहले क्रिस्टोफर कोलंबस ने दुनिया को जानकारी दी थी। इन्होंने अपने लेखों में इस ट्रायंगल में होने वाली विचित्र गतिविधियों का जिक्र किया था। वहीं बहुत से शोधकर्ताओं का ये मानना है कि इस भाग में जहाजों और विमानों के गायब होने की जो घटनाएं अब तक हुई हैं, उनमें ये पाया गया है कि जब भी कोई जहाज या विमान इस क्षेत्र में पहुंचता है, उसका रेडार, रेडियो वायरलेस और कंपास जैसी मशीन या तो ठीक से काम करना बंद कर देते हैं या बिल्कुल ही खराब हो जाते हैं।
कहते हैं इसी वजह से अपना रास्ता भटक कर ये या तो किसी दुर्घटना का शिकार हो जाते हैं या फिर इस रहस्यमयी क्षेत्र में कहीं गुम होकर इसके रहस्य को और भी अधिक गहरा कर देते हैं। दोस्तों, बरमूडा ट्रायंगल में जहाजों के रहस्यमयी तरीके से खो जाने को लेकर कई सारे साइंटिस्ट्स ने अलग अलग मत भी दिए हैं। इनमें से कुछ साइंटिस्ट ने तो बरमूडा ट्रायंगल में जहाजों के गायब होने का जिम्मेदार वहां के मौसम को बताया है। वैसे ध्यान देने वाली बात यह है कि इस क्षेत्र में ज्यादातर मौसम खराब ही रहता है, इसीलिए हो सकता है कि शायद इसी वजह से जहाज खो जाते हों। साइंटिस्ट्स ने इस ट्रायंगल के आसपास के मौसम को काफी बारीकी से स्टडी करने के बाद दावा किया है कि इस ट्रायंगल के ऊपर खतरनाक हवाएं चलती हैं, जिसकी रफ्तार दो सौ तिहत्तर किलोमीटर प्रति घंटे से भी ज्यादा तेज होती है और जब कोई जहाज इस हवा की चपेट में आता है तो वो अपना बैलेंस खो बैठता है और जिसके कारण उनका एक्सीडेंट हो जाता है। वहीं कुछ साइंटिस्ट कहते हैं कि यहां पर मौजूद शक्तिशाली मैग्नेटिक क्षेत्र की वजह से कंपास में होने वाले बदलाव ही जहाजों के खोने का कारण है। तो कुछ साइंटिस्ट यहां पर हो रहे एडवर्स एटमॉस्फेरिक चेंजेस को एक्सीडेंट का कारण मानते हैं। वहीं कुछ जियोलॉजिस्ट्स की माने तो इन्होंने गल्फ स्ट्रीम को यहां पर हो रहे अजीबोगरीब घटनाओं का मेन कारण बताया है। इसके अलावा इस क्षेत्र में मीथेन गैस का बहुत बड़ा भंडार होने का भी दावा किया जाता है और जब समुद्र में मीथेन गैस का विस्फोट होता है तब बहुत बड़े बड़े बुलबुले निकलते हैं और इन बुलबुलों में बड़े बड़े जहाजों को डुबोने की क्षमता भी होती है। इसलिए वैज्ञानिकों के अनुमान से शायद यही बहुत बड़ा कारण हो सकता है कि इस क्षेत्र में जहाज डूबते हैं। हालांकि अभी तक इस राज से पर्दा हटाने में वैज्ञानिक पूरी तरह किसी भी नतीजे पर पहुंचने पर सक्षम नहीं हो पाए हैं। चलिए दोस्तों, अब देखते हैं बरमूडा ट्रायंगल में घटी कुछ बेहद ही चौंका देने वाली घटनाएं। एलन ऑस्टिन। साल अठारह सौ अस्सी में जब ब्रिटिश समुद्री जहाज एलन ऑस्टिन लंदन से निकलकर न्यूयॉर्क तक जा रहा था, उस समय कई सारे लोग इस जहाज पे मौजूद थे। उस वक्त किसी को भी नहीं पता था कि ये जहाज अपनी आखिरी सफर के लिए निकला है। दरअसल हुआ कुछ ऐसा कि लंदन से न्यूयॉर्क के बीच सफर करते समय इस जहाज को आखिरी बार बरमूडा ट्रायंगल के इलाके में ही देखा गया था। लोगों की माने तो बहुत ही अजीब हालातों में यह जहाज इसी इलाके में गायब हो गया था और दोबारा इसका कोई नामो निशान नहीं मिला। यू एस एस साइक्लॉप्स। साल उन्नीस सौ अठारह में अमेरिकी नौसेना की एक बहुत ही बड़ा cargo ship U S S Cyclops Bermuda Triangle इलाके में खो गया। जब यह शिप खोया तब खोने से पहले इस जहाज का एक इंजन काम नहीं कर रहा था और उस समय इस जहाज पर तीन सौ नौ लोग सवार थे। हालांकि आज भी यू एस एस साइक्लोप्स के गुमशुदगी का राज राज ही बनकर रह गया है। इसके बारे में कई सारे तर्क भी लगाए जा चुके हैं, परंतु इसके खो जाने का असली कारण आज भी किसी को नहीं पता है। फ्लाइट नाइनटीन।
साल उन्नीस सौ पैंतालीस में पांच अमरीकी युद्ध हवाई जहाजों से बने एक बेड़े फ्लाइट नाइनटीन को बरमूडा ट्रायंगल ने निगल लिया था। फ्लाइट नाइनटीन को आखिरी बार बरमूडा ट्रायंगल के आसमान में देखा गया था। उसके बाद ये जहाज दोबारा कभी पृथ्वी पर लैंड नहीं कर पाए। इसके बाद ना तो उनका कोई वजूद बचा और ना ही उनका कोई पता ठिकाना। दोस्तों, यहां पर एक और अजीब बात यह हुई कि फ्लाइट नाइनटीन को खोजने के लिए भेजा गया एक बचाव प्लेन भी इसी बरमूडा क्षेत्र में बहुत ही अनजान तरीके से गायब हो गया था। Douglas D C three. दोस्तों, साल उन्नीस सौ अड़तालीस में पोर्टो रिको से मायामी को निकलने वाला एक पैसेंजर प्लेन बरमूडा ट्रायंगल के क्षेत्र में अचानक गायब हो गया। उस वक्त उस जहाज के अंदर बत्तीस पैसेंजर सवार थे, जिनका आज तक कोई पता ही नहीं चल पाया कि आखिर पैसेंजर कहां गए, उनका क्या हुआ। और जानकारी के अभाव के कारण इन बत्तीस पैसेंजर्स को बचाने के लिए भी बचाव कार्य संभव नहीं हो पाया था। दो प्लेन के बीच हुई टक्कर। साल उन्नीस सौ तिरसठ में दो अमेरिकी हवाई जहाज बरमूडा ट्रायंगल के क्षेत्र में आपस में टकरा गए थे। दोस्तों, इस टक्कर में दोनों ही हवाई जहाज पूरी तरीके से डिस्ट्रॉय हो गए। लेकिन इन सब में सबसे अजीब बात यह थी कि दोनों प्लेन के बीच हुई टक्कर की जगह एक ना होकर दो अलग अलग जगह थी। यानी कि जब छानबीन की गई तो पता चला कि दोनों ही विमानों का मलबा एक दूसरे से काफी दूर समुद्र में पड़ा मिला है। लेकिन आखिर ये कैसे पॉसिबल है कि दोनों ही विमानों का मलबा एक जगह पर ना मिलकर दो दूर दूर जगहों पर मिला हो? आज भी वैज्ञानिकों के लिए ये सवाल ही बना हुआ है। दोस्तों, तमाम तरह के शोध और जांच पड़ताल के बाद भी इस नतीजे पर नहीं पहुंचा जा सका है कि आखिर गायब हुए जहाजों का पता क्यों नहीं लग पाया। उन्हें आसमान निगल गया या समुद्र खा गया। दुर्घटना की स्थिति में भी मलबा तो मिलता है, लेकिन जहाजों और विमानों का मलबा तक नहीं मिल पाया है। तो ये तो थी कुछ घटनाएं जो बरमूडा ट्रायंगल के पास घटी थी। आपको इन घटनाओं में से किस घटना के बारे में पहले से पता था, कमेंट में जरूर बताइएगा। और अगर आपको अभी तक दी गई जानकारी अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक भी जरूर कर लें। चलिए दोस्तों, अब देखते हैं कुछ मिथ्स जो बरमूडा ट्रायंगल के बारे में अक्सर कही जाती हैं। बरमूडा ट्रायंगल में बहुत से यू एफ ओ के देखे जाने की कहानियां हैं। इसी कारण से इस क्षेत्र में लापता होने वाले जहाजों के लिए एलियन द्वारा अपहरण किए जाने की धारणा भी बनी हुई है। दोस्तों, कुछ लोग तो एलियन द्वारा अपहरण करने की धारणाओं से भी आगे निकल गए हैं। उनके अनुसार तो इस क्षेत्र में किसी दूसरे प्लैनेट तक जाने के लिए कोई खास प्रवेश द्वार भी बताया गया है। ऑस्ट्रेलिया में किए गए शोध से पता चला है कि समुद्री क्षेत्र के बड़े हिस्से में मीथेन हाइड्राइड अधिक मात्रा में है और इससे उठने वाले बुलबुले भी किसी जहाज के अचानक डूबने का कारण बन सकते हैं। लेकिन यू एस जी एस के वेबसाइट पर इससे पर्दा हटाया गया है कि बीते पंद्रह हजार सालों में समुद्र जल में गैस के बुलबुले निकलने के कोई प्रमाण नहीं मिले हैं।
दोस्तों, जब कोलंबस का जहाज बरमूडा ट्रायंगल के करीब पहुंचा तो उनके कंपास ने गड़बड़ी करना शुरू कर दी। इसके बाद उनके नाविकों में हड़कंप मच गया। ऐसा कहा जाता है कि इसके बाद कोलंबस को आसमान से एक रहस्यमयी बिजली गिरती दिखाई दी और आग का ये बहुत बड़ा गोला आसमान से निकलकर सीधे समुद्र में समा गया। इस बात में कितनी सच्चाई है, अब ये तो आज तक मिथक ही बना हुआ है। दोस्तों, बरमूडा ट्रायंगल से गुजरने वाले जहाज क्यों गायब हो जाते हैं, इस पर कई तरह की रिसर्च की जा चुकी है। रिसर्च में इनका कोई पुख्ता कारण सामने नहीं आ पाया है और शायद आ भी ना पाए। तो ये तो थी बरमूडा ट्रायंगल और उससे जुड़े मिथ्स। आज के वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद करता हूं दोस्तों हमारे द्वारा दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, ज्यादा से ज्यादा शेयर करें और हमें कमेंट करके जरूर बताएं कि आपको वीडियो कैसी लगी। Thank you for watching.